अस्सलामुअलैकुम, hello friends, welcome to my Jahan Ara's kitchen. मैं हूं जहां आरा, उम्मीद करती हूं आप सब खैरियत से ज़रूर होंगे। आज मैं आप सभी के साथ Steam Fried Chicken की रेसिपी लेकर आई हूं। Whole Chicken की रेसिपी है, बहुत ही मज़ेदार का बनकर तैयार होता है। सबसे पहले हम चिकन को मसाले में मैरिनेट करेंगे, उसे स्टीम करेंगे, उसके बाद हम इसे फ्राई करेंगे। बहुत ही लाजवाब क्रिस्पी Fried Chicken बनकर तैयार होगा। तो फ्रेंड्स, अगर आज की Steam Fried Chicken की रेसिपी आप लोगों को पसंद आती है, आप लोगों के लिए हेल्पफुल लगती है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करते हुए जाइए। तो यहाँ पर मैंने लिया है 800 ग्राम Whole Chicken. सबसे पहले हमें क्या करना है, चिकन को पानी से अच्छी तरह से साफ़ कर लेना है और इस पार्ट को मैं कट करके निकाल दूँगी। तो यहाँ पर देखिए, अब जो है हम चिकन को इस तरह से कट कर लेंगे। इसे हमें डीपली कट कर लेना है, हड्डी टच होने तक हम अच्छी तरह से नाइफ से इसे कट कर लेंगे। तो अच्छी तरह से जहाँ जहाँ पर आपको दिखेगा गोश्त, आपको वहाँ पर इस तरह से कट लगा लेना है, यानी इस तरह से मार्क कर लेना है। तो लेग पर और थाई पर भी मैंने कट लगा लिया है। अब मैं एक बड़े से बोल पर पानी ले ली हूँ और एक चम्मच डाल दूँगी नमक और दो चम्मच हमें ले लेना है वाइट विनेगर यानी सिरका। अब मैं यहाँ पर Whole Chicken को इसके अंदर रख लूँगी इस तरह से। इतना आपको पानी लेना है जितना कि आपका चिकन पूरी तरह से उसके अंदर डूब जाए इस तरह से। अब मैं इसे 10 मिनट के लिए इसी तरह से छोड़ दूँगी। 10 मिनट के बाद अब जो है हमारा चिकन के अंदर जो भी स्मेल होता है और इसका एक्स्ट्रा जो ब्लड होता है वो निकल जाएगा अगर हम इस तरह से रख लेते हैं। अब मैंने एक छलनी पर इसे रख लिया है ताकि एक्स्ट्रा पानी निकल जाए। तो यहाँ पर मैरिनेशन के लिए मैं मसाला तैयार कर लूँगी। एक चम्मच हमें ले लेना है अदरक लहसुन का पेस्ट, इसी के साथ एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर और साथ ही दो चम्मच हमें लेना है लेमन जूस। अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ नमक दो छोटी चम्मच के करीब। अब मैं यहाँ पर एक चम्मच कसूरी मेथी डाल देती हूँ। कसूरी मेथी को हल्का सा रोस्ट करके उसे हाथ से क्रश करके डाल दें। सभी मसाले को अच्छी तरह से मिला लें। उसके बाद आपको यहाँ पर चिकन ऐड करना है और सभी मसाले को अच्छी तरह से हमें लगा लेना है। जहाँ जहाँ पर हमने कट लगाया है चिकन में, उसमें भी हम मसाले को अच्छी तरह से लगा लेंगे और चिकन के अंदर भी हम मसाले डालकर अच्छी तरह से मिला लेंगे। अब हमें इसे अच्छी तरह से कवर कर लेंगे। दो घंटे के लिए हमें फ्रीज़ में रख लेना है। दो घंटे के बाद हमारा चिकन पूरी तरह से तैयार है और बहुत ही अच्छी तरह से मसाले को अपने अंदर ऑब्जर्व कर लिया है। अब हम इस Whole Chicken को स्टीम करेंगे। स्टीम करने के लिए आपको एक ऐसा बर्तन लेना है जिस पर आप Whole Chicken को उसके अंदर रख सकें। तो यहाँ पर मैंने एक बड़ा सा बर्तन ले लिया है, एक लीटर पानी डाल दूंगी और मैंने एक स्टैंड रखा है बर्तन के अंदर, आप देख सकते हैं। अब मैं यहाँ पर कुछ खड़े मसाले डाल देती हूँ। एक बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची, एक स्टार फूल यानी बदियान का फूल, छोटा सा जायत्री, छः से सात लौंग, छः से सात काली मिर्च और लेना एक तेज़पत्ता, हाफ इंच का दालचीनी का टुकड़ा।
अब मैं स्टैंड के ऊपर रख लेती हूँ बोल और उसके अंदर हमें इस तरह से चिकन को रख लेना है। और चिकन का जो दो लेग है मैं उसे इस तरह से बंद कर लूँगी। इस ऐसा करने से क्या ना चिकन हमारा खुलेगा नहीं जब हम इसे फ्राई करेंगे। तो अब हमें इसे स्टीम लगा लेना है। अच्छी तरह से हम कवर कर लेंगे लिड को। पंद्रह मिनट के लिए मीडियम लो फ्लेम पर इसे हम स्टीम कर लेंगे। तो यहाँ पर पंद्रह मिनट हो चुका है, हमारा स्टीम बिल्कुल हो चुका है अच्छी तरह से। चिकन भी हमारा यहाँ पर 85% तक गल गया है। अब मैं इसे निकाल देती हूँ इस बर्तन से और इस चिकन को हम निकाल लेंगे और एक छलनी पर रख लेंगे ताकि चिकन को हम पूरी तरह से अभी ठंडा होने के लिए छोड़ेंगे। उसके बाद हम इसे और एक मैरिने मसाला तैयार करेंगे जिसे हम मैरिनेट करेंगे। तो पहले हम इसे पूरी तरह से ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तो अब मैं यहाँ पर एक बोल ले ली हूँ जिस पर डाल दूँगी दो चम्मच चावल का आटा, दो चम्मच हमें लेना है मैदा और दो चम्मच हमें लेना है कॉर्नफ्लोर पाउडर। इससे क्या है ना हमारा जो चिकन है बहुत ही क्रिस्पी बनकर तैयार होगा। अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ एक अंडा, बाइंडिंग का अच्छी तरह से काम करेगा। और साथ ही एक छोटी चम्मच हमें अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल देना है। एक छोटी चम्मच कुटी हुई काली मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच जीरा पाउडर, एक छोटी चम्मच हमें धनिया पाउडर भी डाल देना है, एक छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर, एक छोटी चम्मच चाट मसाला पाउडर, एक चम्मच हमें लेना है कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, इससे कलर बहुत ही अच्छा आएगा, एक छोटी चम्मच कसूरी मेथी, एक छोटी चम्मच हमें नमक डाल देना है। सभी चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिला लेंगे। अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ चार चम्मच दही, गाढ़ा दही का आपको इस्तेमाल करना है। अब मैं इसे अच्छी तरह से मिला लूँगी सभी चीज़ों को। बिल्कुल हमें इसका एक घोल तैयार कर लेना है। अगर हमें यहाँ पर पानी की ज़रूरत होगी तो मैं यहाँ पर दो से तीन चम्मच पानी का इस्तेमाल करूँगी। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से आपको पतला सा घोल तैयार कर लेना है, ज़्यादा सूखा आपको बैटर नहीं करना है। अब मैं यहाँ पर हमारा चिकन डाल देती हूँ। चिकन पूरी तरह से ठंडा हो चुका है। अब मैं अच्छी तरह से इस बैटर को यहाँ पर लगा लूँगी चिकन में। चिकन को मैंने 85% तक पका लिया है। अब जो हम यहाँ पर फ्राई करेंगे इस तरह से मसाले का कोटिंग करके, तब हमारा चिकन पूरी तरह से पक जाएगा और बहुत ही मज़ेदार कभी बनकर तैयार होगा। तो यहाँ पर देखिए मैंने चिकन को अच्छी तरह से मैरिनेट कर लिया है। अब मैं इसे पंद्रह मिनट के लिए फ्रीज़ में रख लूँगी ताकि मसाला जो हमने लगाया है वो अच्छी तरह से पकड़ ले चिकन को। यहाँ पर देखिए हमारा चिकन अब पूरी तरह से तैयार है। आप मसाला भी देख सकते हैं, बैटर बिल्कुल किस तरह से सूखा सा हो चुका है। अब अब मैं और एक बार इस तरह से कोटिंग कर लूँगी और अब हमें इसे फ्राई कर लेना है। तेल को मैंने हाई मीडियम फ्लेम पर अच्छी तरह से गर्म कर लिया है। अब मैं यहाँ पर चिकन को रख लेती हूँ और उलट पुलट करते हुए हमें चिकन को फ्राई कर लेना है जब तक ये अच्छी तरह से क्रिस्पी ना हो जाए हाई मीडियम फ्लेम पर।
यानी हमें 10 मिनट के लिए अच्छी तरह से उलट पुलट करते हुए इसे फ्राई कर लेना है। बहुत ही मज़ेदार का आपका Steam Fried Chicken बनकर तैयार होता है। एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। और आपको यहाँ पर लेना है 800 ग्राम या फिर 700 ग्राम के करीब चिकन। उससे ज़्यादा अगर बड़ी आप चिकन ले लेंगे, 1 से 1.5 किलो के अंदर के बीच का अगर आप चिकन लेंगे तो खाने में ज़्यादा मज़ेदार का भी नहीं लगता है। अगर आप इस तरह से छोटे साइज़ का चिकन लेंगे तो आपका जो है ना चिकन Fried Chicken बहुत ही, यानी Steam Fried Chicken बहुत ही मज़ेदार का बनकर तैयार होगा। तो यहाँ पर लीजिए हमारा Fried Chicken बिल्कुल बनकर तैयार है, बहुत ही लाजवाब और बहुत ही क्रिस्पी बनकर तैयार हुआ है। अब मैं इसे तेल से छान कर निकाल देती हूँ। इसे आप सर्व करने के पहले इसके ऊपर चाहें तो थोड़ा सा चाट मसाला पाउडर डाल दें, हरी चटनी के साथ सर्व करें या फिर टोमेटो केचप के साथ भी खा सकते हैं। बहुत ही लाजवाब, बहुत ही मज़ेदार का है। आप आवाज़ सुनकर अंदाज़ा लगा सकते हैं ऊपर से कितना क्रिस्पी बनकर तैयार हुआ है। अब मैं इसे आप लोगों को तोड़ के भी दिखा देती हूँ कितना जूसी और बहुत ही मज़ेदार का बनकर तैयार होता है। मैंने जो धागे से बांधा हुआ था लेग पीसेस को, मैंने उसे खोल लिया है। अब मैं इसे तोड़ के भी दिखा देती हूँ। छूते ही बिल्कुल ये टूट गया है, आप देख ही सकते हैं। बहुत ही मज़ेदार का बनकर तैयार होता है। हमने जो सिर्फ कोटिंग किया था ना, उसकी वजह से एक बिल्कुल Whole Fried Chicken बनकर तैयार हुआ है। बिल्कुल भी खुला नहीं है, अच्छी तरह से कोटिंग होता है और बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही मज़ेदार का बनकर तैयार हुआ है। जितना ये ऊपर से क्रिस्पी रहता है, चिकन अंदर से उतना ही जूसी और सॉफ्ट बनकर तैयार हुआ है। तो इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, इंशाल्लाह से आप लोगों को बहुत ही पसंद आने वाला है। तो फ्रेंड्स, अगर आज की Steam Fried Chicken की रेसिपी आप लोगों को पसंद आई है, आप लोगों के लिए हेल्पफुल लगती है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करते हुए जाइए। साथ में बेल आइकन को क्लिक करना मत भूलिएगा, उससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पर सबसे पहले पहुंचेगी, आप उसे सबसे पहले देख पाएंगे। तो चलिए मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखें और मुझे दुआओं में याद ज़रूर रखें। अल्लाह हाफिज़।